तो कैसे आप लोगों फिर से मैं ने विडिये में तो दोस्तो आज इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जीएश्टी क्या होता है यहां पे चार तरह के जीएश्टी होता है पे जीएश्टी होता है यहां यूटी जीएश्टी होता है यह सब जीएश्टी क्या होता है बहुत सर वेपारे के तो यह लगता है कि जो हम ले लगे तो यह चार तरह के टैक्स हम लोगों को देना पड़ेगा और बहुत सर वेपारे के तो यह भी लगता है कि एक प्रोडक् इस video में अगर आप GST के जी भी नहीं जानते हैं, अगर कुछ भी नहीं जानते हैं, तो इस video पुरा full हो जाएगा, आपका पुरा knowledge होने वाला है, तो अगर आप इस video का आप देख लेते हैं, तो GST के जिटना भी आप विडियो है, यूट्ब के पहरी बार ये video आने वाला है, जिस्टी के फुल टॉपिक है मतब फुल डिटेल में ये जीस्टी वाला वीडियो आने वाला है जुच्ट जो बाद देखें जिलिए स्टाट करते हैं सबसे पहले आते हैं कि GST होता क्या है GST कंमालों समझते हैं तो GST तीन चीज बनके लिलाइब होता है पहला , जी , जी , फ़िकर का मतों होता है , एक क्या होता है , अब यह समझासे की चांज होता है , टैक्स फूप अब यह 3 दूटल्ब और ऑलटता है , जी पन्टस होता है तूप होता है ञीव कोई माल थीकर कोई माल भों आकिल ख CIA , समान हो गया वक्तु हो गया उसका English के होता है Boots होता है सर्गेश का मतलब क्या हका? का सीवाँ है अब हम पुरा बताने वाले हैं कि सिवाँ होता है Boots क्या होता है और टैक्स के मतलब कर पहले हम लोग अंगरीज्टों को लगां मैं देते हैं अब सरकार को लगां देते हैं हैं सबसर करते हूँ कि जो भी हम लोग टैंसका यूज़ करते हLaughसे ज़गा नहीं पैंस हआँ जगहां से लिए ऐलोको तक्तर बनाने में रोड बनाने में जो यूज़ किया जाता है हमें लोग तो तएचर जो सरकारी जॉब हो गया पूलिस हो गया और भी सरकारी मिले हो गया या फिर हम गोंडेगे के नाम देते हैं सरकारी वखील हो गया जितना अहीं सरकाली job है। बहुत सरकाली job है। वहीं जो हमुद्स करतेैं वहीं सरकाली टीचर करते हैं। बहुत सरे tax होते हैं, बहुत सरे हम लोगो tax देते हैं, तो उनलोगो payment होता है. अगर हम लोग tax देना, बंद कर देती हैं, तो सरकार कोई source of income है नहीं. जो पहला income, जो source of income है, जो सरकार पैसे कमाते हैं, उनका जर्याची है? Tax, तो tax लेना सरकार का हख होता है. इसलिए हम लोग से सरकार tax लेते हैं हर चीज़ पर tax लेते हैं अभी हम लोग आगी जैसे जिसे वीडियो में हम जाते जाहें ये वैसे वैसे विजशे आप लोग स्थिख्क्ली जाहिएंगा कि tech क्या होता है छेक क्रμस्पों कुछ भी हुआ जैसे में हम लोग पढ़ रहे waard माईक की वाईल हो गया ट्रांकरद हो गया डिंग को गया और छीट्वी हो गयाल belief आता चावल चावून नमक यह सब जितना भी क्या गोठ कर आंट ठीक lorsqu दुझा नहीं के आता है, इसिए सर्विस क्या होता है, जो भी हम लोग सर्विस, मतलब हम लोग देखें जैसे आप लोग वॉट्ट्षप चला रहे हैं, तो वह बैस्टरा क्या होगया, सर्विस हो गया, अब ट्रांस्पोर्ट से एक जगह से दूसरे जगह पर आप माल लेके तो हम लोग transportation क्या हो गया, एक तरह क्या सर्विस हो गया, ट्रेंस हम लोग कहीं जाते हैं, तो train भी क्या हो गया, एक सर्विस हो गया, जो भी आप लोग का सर्विस देते हैं, ठीक है, जैसे जीएक और टेले का हम लोग को क्या सर्विस देता है, कि हम लोग उसके सहाईता से ए यानि पैसे को जो सरकार लेता है, हम इसी को क्या बोलते हैं, GST बोलते हैं, अब देखें, आप लोग बोलिएगा कि GST आप लागो हुआ, नहीं उसको यह जो टैक्स जो है बहुत सालों से चलते आ रहा है, लेकिन टैक्स जो है 17 प्रकार के टैक्स होता है, प्रोपर्टी टैक जो होता था हम लोग को सरकार को देना पड़ता था, उस सारे को हटा कर एक चीज़ बना है, वो बना है GST, ठीक है, नहीं GST बनाएंगा तो 17 को हटा के GST बनाएं, विच सत्रों को हटाया क्यों गया हम इसी लिए तैय पे, आगे थोड़ा हम बात करने हो, बात करेंगे कि हम वह सबस्द चिंश यह जो हमारतों कि ऊ смог संज़ गें से कम कुछ बार का पता से नियुक्त जो अब इस तर्थ nasi पियुक्त काम करते हैं या फिर अप सब्सक्राइब करेंगे कुछ percentage tax लेते हैं और उस percentage को हम लोग में यूज कर देते हैं जैसे कहीं कहीं अच्छा सरक बनाते हैं अगर सरक लिए हो तो हम लोग को बिजनस कैसे करेंगे हम अपना प्रोडक्ट लाएगे कैसे ट्रांस्पोर्टेशन कैसे हो अधर प्रांस्पोर्टेशन नहीं होगा तो हम कोई स्कीम करके जैसे बाढ आगया सुखार आगया या फिर कोई भी सब गरीबों को यह फ्याद्ह करते हैं सरकार च्छल मेंotर जो शाल में योजो नृते हैं वह सब किसे पूरा होता है जो हम लोग से जो टैक्स वह सुला जाता है इसे से पूरा होता है अब आप लोग समझ गए कि टैक्स क्या होता है अब देखे टैक्स को हम लोग सरकार किस तरह से लेते हैं दो तरह से लेते हैं एक पहला तो लेते हैं डिरेक्ट टैक्स पहला क्या ऐसे टेक्स को करते हैं जो सरकार डएक्ट हम लोग से ले लेता है, जैसे हम लोग को income आया, inकम में टेक्स हम लोग को directed ले लेगा सरकार, जैसे हम लोग को सरकाली जौब है, इसको में हम लोग boca income č Surely Heart, Entonces पर उसके बाद हम लोग जो पेमेंट मिलेगा वो मेरा सेली कर रहेगा, वो मेरा क्या हो गया? डायरेक्ट टैक्स में जाएगा, अगर मेरा इंकम पचास जार है, हम को एवे कही के जॉब कर रहे हैं, तो वह उसका भी हम लोग टैक्स सरकार को देते हैं, वो क्या कर रहेगा? प्रपर्टी जो टैक्स हम लोग देते हैं, जहां हम लोग जल जमीन पे रहते हैं, उसका जो हम लोग टैक्स देते हैं, वो क्या कर रहेगा? डायरेक्ट टैक्स कर रहेगा, ठीक है? तो जो भी बिजली बिल हो गया, हम लोग प्रवर्टी टैक्स हो गया, और भी जितना तर अगर नहीं कुछ समझने आ रहा होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्षन में जरूर बताएगा और यह भी बता देते हैं कि इतना फूल डिटेल में आज तक कोई यूटूप इतना अच्छा से नहीं बताया और ना बताएगा आगे के फूटूझ आप में नहीं बता सकते हैं कि वो पता भी पाएगा चलिए हमें तो बता से अन्चेक्ष मेरे बता है। चा भकर वगशे करते हैं हिक इसी क्वल समान को खाटाएगा है ताकि हम लोग को विकास हो हम लोग को देश्ट व्यकास हो इसलिए हम लोग को सरकार को सरकार चैस्ज को सबसे पहले क्या हो था फई सब् ciertक्राइब तैक्सि डिर्केंटाएंसे сब्राइब से कंजरे को लोगों से के लिए ग्यूर्य सबर्डेंब आजओंसाइव Dedera के मेंजुन हीरोИOS Stealth के मैंने मेंображ सब्सक्राइब द clone आजेगे मेंज सब्सक्राइब दक्राइब हुए थो आगे तुर्विस प्रोवाइडर ठीक है दोस्तों तो आप दें सबसे पहले मैंफेक्चरिंग क्या होता है मैंफेक्चरिंग हम उस संस्ता को करते हैं जहां पर कच्छा माले लेते हैं और उस कच्छे माल से कुछ नया प्रोडक्ट बनाया जाता है मैंफेक्चरिंग करने हैं तो यह मैंफेक्चरिंग करना तो यह मैंफेक्चरिंग का लाया कर आया सामान को खरीद कर थोड़ा सा अपना माजिन अखे दूसरे के पास बेच देना वह क्या कहलाता है ट्रेडर्स कहलाता है मैं फेक्टरिंग या थे जो होता है कच्छा माल पहले खर देगा उस कच्छा माल को कुछ आप लोगो को पता ही होगा वैसे संथा जो अपना सेवा को प्रदान करता है स्वीवा प्रदान बहुत तरह हो गया, जैसे में, कोई कोई ट्यूसन पढ़ा रहा है, तो भी क्या है, सर्विस प्रदान कर रहा है, कोई आपको डिजिटल मार्केटिंग के बारे में बता रहा है, या डिजिटल मार्केटिंग, खुला हूआ एक दिजिटल एजेंसी है या तो सबसे पहले यह तीन सेक्टर में अलग अलग टेक्स पहले लगा करता था ठीक है अब कौन सा टेक्स लगता था अब देखें लोगोगो तो पता ही है कि प्रपर्टी टेक्स के बारे उसके बादे हुआ है सबसे फेमस कौन सा टेक्स है वो हम आप लोगों को बताने वाल है सबसे पहले अगर कोई भी वेपार या कि कोई बिजनास करता है तो इसमें एक साइज ट्यूटी लगता था इक साइज ट्यूटी तो इसमेंसे सबसे ज्याद फेमस क्या होता था वाइट किसके लिए होता- अब देखिए इसमें कितना सारा टेक्स हो गया जिसमें से सब्सक्री ज्यादे बुरर होता था वाइट, ठीक है, वाइट सबसे ज़्यादा इंपूरेंट टेक्स था, हर जगह पर लगता था, आप देखिए, जो को मैनफेक्टिरिंग है, मैनफेक्टिरिंग का बिना सर्षा क्या हुआ है, एक साइज जूटी भी दो, वाइट भी दो, सर्विस टेक्स भी दो, ठीक है, औ उससे सरकार बहुत तरह से परसान हो जाते थे, परसान ही क्यों होता था, हम लोग को जेश्टी क्यों आया, जेश्टी कव आया, हम इसके बार में आप लोग को बताते हैं, अब जेश्टी का विसकार क्यों हुआ, सबसे पर हम समझते हैं, जेश्टी का विसकार क्यों हुआ उसके बाद हम बताएंगे देश्टी का विश्कार कभू हो तो देखिए सबसे पहरा रीजन है कि बहुत सारा 17 परकार के टैस्स होता था जो चोटे-चोटे वेपारी हो गए जो बड़े-बड़े वेपारी हो गए वो टेंसर में आजाते थे बहुत सारा उनका पहले मॉइल बहुत कम चलता था पहले सारा कुछ जो भी कुछ काम होता था वो लिखा पड़ी से काम चलता था फिर एक साइट यूटी के बारे में एक पेस लिखो सरकार के बारे में हिसाब लिखना पड़ता था फिर वैट के बारे में हिसाब लिखो फिर प्सकोर के सब्सक्राइब निए रीखा जाता थै के स्वहुंत रखना परता थैटे के विए अलग रखना परता थै लिखा पढ़ी के में बहुत ज़्यादा गर्बर हो जाता था गर्बर भी होता था और सरकार को समय भी नहीं आता था और छोड़ जो अगर को बेपारी अगर बिजनस करना चाहता है मैंफेक्टरिंग सेक्टर में तो उसको दिमादे काम बन बन हो जाता था कि हम लोग टैक्स लोग होता है तो इनलोग की यह काम नहीं आता था उसके बाद हम वह बहुत सरा फ्राइं करता था जिसके वजद से सर्गार की तिकत होता था और जो बैपारी बिजनस करना चाहता था इसको भी तिकत होता था तो ये इस सब को चीज को रखते हुए सरकार क्या है 17 प्राकार को जो टैक्स होगा हटा दिये और एक टैक्स लागो कर दिये वो हो गया GST गोर्स एंड सर्विश टैक अब देखे दूसरा रीजन क्या है दूसरा रीजन है GST को आने से क्या होता था सबसे पहले अगर कोई बाहर की कंपणी पहले एक बात को पता जिते हैं कि जो वैट लगता था जो GST को आने से पहले जो सब जनों वैट लगता था वैट हर राज में अलग लगता था अगर कोई बिहार में हम कोई समान बेच रहें दिहार के सरकार 28% ले अगर वही सामान को हम डिल्ली में बेच रहे तो 15% ले रहे अगर वही सामान को hopefully में बेच रहे फ्राः को 9% ले रहे तो अलगलाद राज में अलगलाद टैक्स लगटा था थेक है तो उस से क्या होता था सबनाता, बहुत जाला महना हो जाला था. एक एक जांपर से बताते हैं, आप लोगनों को बहुत चाहीं समन है, बहुत अच्छा से समन हमाने माहिए. माल लेजे एक मैनफेक्टरी, जो मैनफेक्टरी में वाला है, वो क्या-क्या एक T.V को 10,000 में सप्लाइ करता है. अगर वह 10,000 दिल्ली में भेजता है तो दिल्ली के सरकार बोलता की भी involved 17% बेया ठीक है आगर वही टीवी को अगर बिहार ने बेजता था आगर बिहार बेजता था नुस्जिकोль घार अगर भीêtes तो फ्रीट दो 17% युट अगर tangled group को ने इस तरह के जैसे जैसे राव चेंज होते जाता था वैसे वैसे टैक्स भी वहां के सरकार निवने लेता था कि हम कितना टैक्स लेए तो इससे क्या होता था कि जो मैंफेक्च्रिंग होता था तो उनको समझने में भी बहुत दिकत हो जाता था क्यारे भाईया जब हम TV भेज ची दिल्ली में तो जहां पर हमको देना है 10,000 ठीक है? तो वहां पर हम लोग 18% घे रहे हैं टेक्स हो गया दो तो 28-persent पर यहां पर हम लोंगों को ज्यादा लग रहा है यहां पर जरना इस सी का दाल हो गया 1200 से यहां पर चल गया 9 परिसल्डल ले रहा है युटीप मैं तो यही हम लोंगों को दान हो घ्जिशान और इस गुष्प होते आऄ हैं तो इसका वत नियोदर में नबंत कर देता था कि Bihar में क्यों काम करेंगे वहां 28 percent इली के सरकार ले हैं ऑग जब दिल्ली में कम कर लेता था माले जये डिली में सबसे ज्यादा है जिससे वहां पे लोग जो है जादा माल खर देगा इतना कम दाम उतना वहां के लोग खर देगे तो यही सबसे क्या होता था कि वहां पर चूरी भी जादा होता था मैं तो सरकार का चूरी होना बहुत जादा स्टार्ट हो गया था अब चूरी कैसे होता था वो देखिए अगर को ना इंफेक्चिन दिल्ली में ख़ता तो उसको 9% में अपना मंगा लिए बाहर से जैसे कोई भी चाइना का टीवी हमागा है तो टीवी वहां चाइना वाला के ना में बेजा 10 जाने और यहां पर दिल्ली वाले के सदकार को किना देना है घ्रीथ लागा करें आरशव मेर्म और यहां पर 3,000 वाले क अपना प्रोफिट ले ली है अगर थैक्स लोगों भाटा क्या होता था जो जेन्यूवन वेपारी होते थे बिहार में या फिर यूपी में जे जिन्यूवन वेपारी होते थे वह क्या करते थे ग्रोगों उनका क्या करता था उनका खरिदारी कोस्ट जादा हो जाता था अब सूचिए 28% तो 2800 तो जादा हो गया 1000 पर वह अगर बेपारी बेचेगा तो 2800 पर सरकार को ही देना अपना मार्गिन जो रहे हैं तो उनका तो यहां जो हमको 14800 में डिर्ट हमको दिली से बिहार में पहुचा दे रहा है अगर बिहार में कोई बिजनस करता है तो 28% सरकार को ही देना पड़ेगा तो 2800 कमाई चाहिए नहीं कमाई अथाइस ओर पे हमको सरकार को देना है सरकार देना, अगर जैनुवन में काम करते हैं तो जैनुवन में काम करेंगें, तो हम बिणा पिल कहीं काम कर लेतेства, maravilhous, बिविए वेले जिससे क्या होता था बिहार वाले को सरकार होते हैं तो आधाइसों में अलग अलग तराके टैक्स चला करता था इसहां सब्सक्राइब भूट से टाइक सब्सक्राइब मशें सब्सक्राइब के इए फैसे फाइदा अ TOP सब्सक्राइब शक्रण चाहें पहुंच गया. और 9-7. म 대해 हैं छाहें उनुट्रा करना चाहें आते हैं यूति हमिशह वर पार मेरे भाटर आप डिया डिली यह जगा की त्रहा के सब को प्रक्राइब यह आया गया जग्या जब से आगया तो जई सुटे आने से क्या हुआ कि हर जगा एकी रेट में माल मिलना स्टार्ट हो गया तो सब वहां जो मैंफेक्टरिंग करता है उसका क्या हुआ बीजनस बहुँ जादा फैग होने लगा पहले बेजता था कि भाईया दीर में बेज देता है कि 9% टेक्स कम लगता था वह हर जगा मैंफेक्टरिंग कर होता है अगर हमको कोई भी टीवी 10,000 में जब बिहार में वही मिलन रहाए उस ब्रांड का तो अगर हम राजिस्थान में भी जाते हैं तो उसका दाम भी हमको कितना रुपया का होता है 10,000 का गई होता है क्योंकि उसका टैक्स क्या रहेगा दोनों का सेम रहेगा या तो हम जहां राजिस्थान में खरते कहीं भी खरिचते हैं तो टैक्स उनों के जा हो जाएगा ब्रावर दो देगा उससे क्या फाइदा हो गया मैं फैस्टिम वाला कर जो बिजनस किया उसका चारू तरह का मिलना मन तो वाइड तरह के शुप्लायर मिलिया चॉप बहूत उसको हर जगह के सप्लायर खोल लिया एक सप्लायर को दे लिया बिहार वाले को तो बिहार कवर कर रहा है राजिस्थान वाला को दे लिया तो राजिस्थान कवर कर रहा है स्टैक तो दोनों के से नहीं लग रहा है तो इस तरह कि जो जेन्यूर बेपारिक हो गया उसको क्या हो गया फ स्कीर में तो हमेंशा टेक्स को देता था वो क्या हुआ हमेशा काम करने लेगा अब सूचिए कि हम बेना सरकार को टेक्स दिये हुए हम जो समान लाकते 10,000 में और सरकार को हम टैक्स नहीं दिया हो तो 10 जल में अपना मार्गें हम दो के 1000 अगला को दे रही है अब जो जिनुवन कस्टमर है वह बेचारा 10 जल पेकर समान खरदा अठारा परसंट का सरकार का टैक्स दिया अब उसको खरदारी है पढ़ गया 11000 अब देखे बीना चोई करके वह क्या आप में बेचे दिराएगा जो समान शरकार से चोड़ी की अटैक्स वह 11000 बेच रहा है अब जो बीन लेके आ रहा है बेचारा तो 11000 पर नहीं खरदारी में पढ़ गया तो अगर आप बेचेगा तो क्या होजाएगा तो इसके लिए क्या कर दिया की जिएस्टी लागू कर दिया थी अगर आप कोई जिएस्टी को चोई करता है तो उसके लिए क्या कर जा है कि पांच साल तक आपको بहुत भीहानर का रवावास होगा समझाएगा अगर कोई भी जिएस्टी चोई करते है या दियर काम करता है तो उसके लिए पांस या जुर्वाना है और भर्ड़बला बहुत जारा करवास से उसका हो जाएगा और फिर उसके वाद 5 लाख रुपया उसको सरकार को देना पड़ेगा तो ऐसा है कि जो नियम लागू की है जो रूल जो लागू की है सरकार बहुत अच्छा ही है जिससे क्या हुआ कि छोटा-छोटा बेपारी भी अपना बीनस कर प भी हार में वेचते हैं ठीके दोस्तों आयासमन KNOW हम लोग आगे बढ़ते हैं अब हम लोग यह समझते हैं कि सिच काला अब यह मी है मार्केट में आया कग जोह जरसकार क्यों बता चले के लिगा लेकिन यह स्बक्रस कर गभाय यह जाते हैं तो एक जुलाई 2014 2017 में किसका विसकार हो गया था जिए सट्री का विसकार हुटे अभी हम बता देते हैं जुभी लागू हुआ है ठीजिशुपी नागों हुआ है जी,-े कोई १ो पर च त्लागता है व्यू Вас यह कोई पिला इसकी को जो किसम ने वह था धिश्यायों को गजिते हैं इस राज में पिट्रोल भीक रहा है वहां को सरकार टैइ करेगा कि किसे लेंगे पर्षamamे। कि पिट्रॉल मुंबाई में जाएगा तो वहाँ पर थोड़ा महंगा मिलेगा अगर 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 कहीं और राज में चल जाते हैं तो वहाँ पर सस्ता मिलता है कहीं और राज में चले जाते हैं तो वहाँ पर और महंगा मिलता है तो हर जगा पे पिट्रॉल क्या पिट्रॉल उस राज के अनुसार महंगा और सस्ता मिलता है. किसके अनुसार जीस्टी मिने लगा नहीं के अनुसार. अगर आप GST में, अगर सरकार लावुक कर लियें, कि हर राज में, हर कहीं पे भी, पिट्रॉल और डिजल में GST लगेगा, तो आप दिखिएगा कि हर राज में कहें पे भी जाएए पिट्रॉल आपका समाने रुपया में मिलेगा अगर मालेज़ बिहार में आपको 100 प्य जियेश्टी मिल रहा है ठीक है 100 प्य प्यूल मिल रहा है तो वहां पे दिल्ली में भी जाएगा तो अहां पे भी आपको 100 प्य मिलेगा क्यों कम मिलेगा जब इस पे जियेश्टी लागू हो जाएगा तो लेकिन यह अभी आपको बाद में है अभी इससे थाइसला भी सरकार नहीं किया है इस यह हर राज में अलग अलग पेट्रोल और डीजल का दाम होता है आप लोग समझ के होंगे वह इसली होता है क्योंकि वह अभी भी पहले वाला टैक्स यह पेट्रोल और डीजल वाला देता है यह नहीं कि पेट्रोल और डीजल वाला टैक्स नहीं देता है टैक्स सरकार क रेकिन वही वाला पहले वाला काटेगरी में है तो city को टो PohGO सुब दो के से किया है पहला कटिग्रीय नॉर्माल कटेग्री कि थीक है और दूसरा होता है ते नोम कोन राज के अनूसार बाता गया थिकैं कौन-कोन से राज जो आते हैं वो क्या किति कि अगर यालिस लाग्स से अगर जांदा आजे तो वह क्या होगा उनका जिस्टी लेना जरूरी है ठीक है यानि जो राज नोर्मल के टेक्डे में आता है जिसका टर्ण ओवर कितना है चालिस लाग चालिस लाग से ज़्यादा हो जाए टर्ण ओवर तो उसको जेश्टी लेना अनुवार है अज देखें चालिस लाग किसके लिए है मैंफेक्चिरिंग और ट्रेडर्स के से लिए सब्सक्राब के लिए किपने लाग से जाए है को नोर्मल पकट्रेगरे में कौन को बता देंगे बाकी हम आप इसका मिस्कीन सोटे हाव भय देंLE? अब पढ़े कांग से छो कटिग्री में आता है उर्मल कटिग्री में आता है bands है, जैसे में बिहाद हो गया गोध हो गया म मुंबाइ हो गया दिली रे हो गया जितना भी है नोर्मल कटिग्री में आते हैं अब आते हैं special category में, special category क्या होता है वैसे राज जो special में बात आ गया है, special category में आता है, उसका टर नमर कितना होना चाहिए, 20 लाग से अगर ज्यादा हो जाता है, तो उसको क्या हो जाया है, उसको GST लेना जरूरी हो जाता है, ठीक है दोस्तों, देखे, normal category में कौन कौन आता है जैसे बिहार, अगर आप बिहार से बिढ़ानों करते हैं और आप GST पुछते हैं के हमको GST कब लेने, अगर आप emergency कर रहा है, तो 40 लाग 1 पैसे, जादा नहीं होना चाहिए, अगर आप trader कर रहा है, तो भी 40 लाग 1 पही जादा होना चाहिए, अगर आप बिहार में, आप transportation तो आपको 20,00,000 से जादा turn नोब नहीं हो जाएगी, अगर 20,00,000 से turn नोब अगर हो गया, तो आपको क्या करना पड़ेगा, जीस्त लेना है, बतो normal category में यूपी हो गया, वेस्ट बालमब अंगाल हो गया, दिल्ली हो गया, मुंबाइ हो गया, बिहार हो गया, असाम हो गया, लग्ष टीप हो गया, यह सब जितना भी हो जैसे बगड़ेगा, आप देख रहे हैं, वो सब क्या आता है, नोर्मल के टेगिम में आता है, आप हम दो इस्पेशल के टेगिम कितना turn नोब अब बताएगे है, 20,00,000 के लिए manufacturing के लिए, manufacturing के लिए कितना 20,00,000 का turn नोब अर 17 के लिए कितना 10,00,000 का turn हो यह दुनों क्या होता है, यहाँ पे आप जैसा है देख रहे हैं विए से को हम लोग special category में रखा गया है special category में आता है money poor आता है,chikim आता है, capital boundary चलिए आता है और यहाँ पे जितना भी आप ढोगोग देख रहे हैं राज इसे किसमें आता है special category में आता है अगर आप मेरा वीडियो पॉंडी चेरी से या फिकिम से देख रहे हैं और आप मेनफेक्शिन को ट्रेडर्स का भी इनफ कर रहे हैं तो अगर आप मेनफेक्शिन का कट एक साल के अंदर या या रखिए गाई जितना भी टर्णोर बता रहे हैं तो एक साल का तर्णनमर बता रहें। अगर आपका बिद्नस एक अपरेल से श्टार्ट हुआ, तो एक अपरेल से लेकर अगला जुलाइज टर ठीक है। तो एक साल में अगर आप पॉंडी जरी से शिक्किन से अगर बिलाओं करते हैं तो इस्पेशल के डिवी में आता है ठीक है वर राज क्या आता है इस्पेशल के डिवी में आता है ज़र आपको मैंफेक्ट्री वह ट्रेडर समें अगर 20 लाग का टर्नुमर हो गया आप ट्राज में अगर लोगो को पता है कि हर जगह क्या होता है उस राज के अशकदा के नुसार गया जाता है अगर आप बिहार में आते हैं मतलब अगर नोर्मल बिहार, गोवा, मुंबाई, दिली तो आप 40 लाख राखा गया, अगर आप सिक्किन पॉंडी चेरी अब मनिपूर में आते हैं, तो आप 20 लाख राखा गया, यही सर्विस प्रोवाइजर के लिए 10 लाख राखा गया, ठीक है, इतना समझ में आ गया, अब हम लोग चलते हैं, अगला टॉपिक है, बिहार की एक जामपर लेकर बनाते हैं, कि अगर आप 40 लाख ले लेते हैं, 40 लाख से पाराफ पर टर्नौर हो जाता है, तो आप कौन से इस्कीम में जाएगा, क्योंकि GST के इस्कीम चलता है, तो यही हम बताते हैं, कि आप हम पढ़ेंगे क्या GST के इ कितने इस्कीम होते हैं, तो GST के दो इस्कीम होते हैं, GST के कितने इस्कीम होते हैं, दो इस्कीम होता है, को होता है, कमपोजीशन, कमपोजीशन इस्कीम, ठीक है, अदूसरा होता है, लेकुलर इस्कीम, बहुंस साड़े वेपारियों को, बहुंस सा बिजनसमें को, यह GST क एक चोटा बच्चा यह अगर हम बच्चा बच्चा कर ली है यानि GST ले लिए तो वो कुछ भी हो आपको उसको जिन्दगी बर पाल के रहना है जब तक आप मर ना जाए ऐसा ही बच्चे लोग भी होते हैं जब बच्चा पैदा हो जाता है तो उसको पुरा भरपाई आपको करना पड़ता है ठीक है पच्चास लेकर बढ़ाता है ऐसा ह क्या होता है GST अगर आप GST ले लिए तो आपको हर साल हर साल बोल रहे हैं कोई को स्कीम में हर साल भी होता है एक महिना भी फाइल किया जाता है मतों सरकार को अपना हिसाब दिया जाता है फाइल करना का मतों क्या हिसाब देना एक महिना भी हिसाब दिया जाता है सरकार को को कोई कोई पोची में थैसलिन हम कोई कोई सिर्ट में पोचेएट जाता है ऑन एक वा खता है मढदा की केज़ पोर से स्टेम कि होता है और एक महता है हैं तो आपको कों से स्कीम में जाना चाहिए के और से पहले हम इस स्कीम थो ज्यों को कोई किस सरकार है नहीं हो कर दा है पहिला देम्हां से समझेगा, ना हम सरकार को टैक्स देते हैं, ना हम कस्टामर से टैक्स लेते हैं, तो आप बोलें कि भाईया, आप क्या बात कर रहे हैं, तो यही कहते हैं दोसों कि आपको जितना सेल होगा, उसका 1% और 5% और 6% मत्दुब तीन तरह के यो टैक्स होता है, सरकार को देना परता है, अब कब कब हम देते हैं, तीनों ताकर यहां बनाते हैं, इसी जी में, देखें, अगर एक एक सलए कबㅠㅠ कमपोजीशन स्कीन लेते हैं, नहीं नहीं लेते हैं, जो भी आप रोगवे, जैसे आप, लोगवे तीवी बेच रहे है, तो आप गव श्री भीच रहे हैं, उगर में ही बैच आए हैं तो, हर दूसरी जाहएं आप नहीं, नहीं बेच सकते हैं समझे आए आप लोगों ठीक है तो पहला यह हुआ दूसरा हुआ कि हम लोग को सरकार एक रहात दिया है कि आप कंपोजीशन वाला जेश्टी ले लेते हैं तो आप क्या कर सकते हैं जो बाहरी राजे से वहां से समान खरीड सकते हैं मतलब आप बिहार से गिराओं करते हैं तो हम महराष्ट्रा से कोई भी समान को उढ़र खरीच सकते हैं मतलब यहार नवी खरीच सकते हैं हम क्या करें कि हम महाराष्ट्रा में सेहर करें तो अईसा नहीं होगा जिए अथम बैन का दूभा इंपूट क्या कलाता हूं और आउट्पूट क्या कलता है तो सबसे पहले यह देखिए composition scheme जो ले लेता है वो क्या करता है अगर हमें इसको example से बताएं कि सबसे पहले इसको समझे कि कोई भी सरकार को tax नहीं देना होता है और ना हम customer से tax ले पाते हैं मतों हमको tax जो input tax जो होता है वो हम फाइदा नहीं लेते हैं मतों ITC claim हम नहीं कर सकते हैं ITC क्या कला तो हम आपको बताने वाले हैं तो यह समझे अब हम एक jumper से बात बताते हैं क्या क्या किया जो हम अगला से हम खर दें ठीक है यह तो क्या रहेगा GST में रहेगा जैसे हम manufacturing से TV खरीते हैं ठीक है manufacturing से क्या खरीते हैं TV खरीते हैं और वह तो हमको अपना 13% GST जरूर लगा के देगा समझेंगा राब दम ध्यान से समझेगा दम examper से समझेगा अगर यह में हम business कर रहे हैं हम बिहार में रहते हैं हम कहां पर रते हैं बिहार में रते हैं और हम TV खरीद रहें TV कहां खरीद रहें को भी राजसी खरीद रहें हम महारास्टा चूज करते हैं महराष्ट्रा से हम टीवी खरीज रहें, तो महराष्ट्रा से जो हम लोग बिहार में जम्रों को देगा, तो वो तो अपना महराष्ट्रा बोला टैक्स से जरूर देगा 18%, ठीक है, वो क्या करेगा, 18% GST आपको लगा के देदेगा, क्या कर रहा है, तो महराष्ट्रा में हो रहा है, वहां से हम टीवे मंगा है, तो अपना टैक्स तो जरूर लेगा, किनकि वो क्या की है, सर्कार तो 18% टैक्स जरूर लेगा, अब हम बताता हैं कि हर एक प्रोड़क्त पर अलाग टैक्स में लगता हूँ, हम आगे चलके सिखेंगे कि हर प्रोड़क्त पर अलाग टैक्स में लगता है, एक ही प्रोड़क्त को एक ही वाट टैक्स लगता, अगर वो एक हम अनफर्चिरिंग हो गया, तो उस प्रोड़क्त अगर परकर रहे हैं तो चोली के काम करेगा नहीं तो अपना क्या करेगा और दस हजार जो है यहां पर आपको 11,800 पेर में आपको क्या करेगा टीवी मिलेगा समझे में आया तेके अगर जो आप उसका क्या MRP किता है दस हजार का लेकिन उसके MRP पे क्या करेगा थारा पर्सेंट टैक्स लेगा तो टैक्स लेगा वह किनों जागा थारा सुमें तो वो टेडी आप किदा में खरीद रहे हैं और ग्यारा हज़र और सो में आपका टेडी खरदा रही पड़ा इतमा स्मय आया अगर आप जो कर्स्टमर को बेचिएगा अपका पोजीशन स्कीन में हैं तो वो अपना कुष तैना की प्रोफिट में बेचिएगा 1400 शक्ता माले तो गयारा थेरह हजार में जब बेचिएगा समझ रहें न op कंसा ब्ू, चर्भ बेचिएगा इसको इसे ठाना पर्सें टैक्स लें सकतते हैं सक और जब आप composition skin में जाते हैं तो आप इसको 13,000 का 30% customer से आप चार्ज नहीं कर सकते हैं वो क्या है आप सिर्फ 1% tax सरकार को दे दीजिए अपना क्या अपने fund से समझे है जहां से अगर 11,000, 10,000 के आप कोई समान खरदे महारास्टा वाला आप आप से टेक्स लेगा हैं कि वह टेक्स सरकार को दे रहा जेनुट काम हो गया तो क्या हो गया आपका वही खरदा ये 10,000 रुपय के पड़ा 11,800 रुपय के पड़ा तो आपना प्रोफिक जरू जब देगा तो अब Customer को किना में बेचेगा अब 13000 को बेचाइगा, 13000 को पेसं में चार्ट नहीं कीजियेगा आए कि आप 18% के सब्सक्राइब 13000 को देना है और 13% को सरकार से सरकार को देना है तो अब उसको यही बखाता है कि जो आप 18% जो लिए है न वो आप सरकार से वापस नहीं ले सकते हैं वो क्या होता है रेदुबर वाले स्किन जो पड़ेगे उसमें हम लोग दे सकते हैं ठीक है इतना समय में आया आप क्या कीजिएगा कोई भी सरकार को टैक्स नहीं दीजेगा हम क्या बताय थे कि जो भी सेल होगा उसका एक परसेंट टैक्स सरकार को दे देना है कोई भी लिखा पेड़े कि कोई भी जरुवत नहीं है जहां से जितना हम खर दे हैं वहां पे जितना प्रूफिट ले रहे हैं यहां से आपका खतम हो गया यह हो गया कंपोजीशन स्कीन हो गया इतना समझ में आया कि क्या खलाता है कब फिर यह साब को बताता है कंपोजीशन स्कीन में जो अगर कंपोजीशन का जेस्टी लेता है जेस्टी जो होता है कंपोजीशन स्कीन से लेता है तो वह एक राज से दूसरे राज में नहीं पेच सकता है लेकिन दूसरे राज से खरीजे सकता है वह उनका जो पूरा जो पार से झूट नहीं पाथ है, और हम समझते हैं, कि हम उसको, JST को हम कस्टमर से भी ने ले सकते ही नहीं कि हम JST देना सरकार को तो inan образом किस्टमर से जोर कर लें, अगर वो जो क्स्टमर आपके वारे में कोई भी एक यह complaint नमबर पर अप लोग को पता है जैसे हैं, गुगल पर सर्च करेगा जेश्टी कंप्लेन नंबर तो एक नंबर आएगा उस नंबर पर कॉल करके अगर आपके दुकान के बारे में सिकायच कर दिया कि भया यह यह स्कीम वाले हैं और हमको अठाड़ा परसंट जेश्टी में बेच रहा है मां तो आपको बहुत ध्यानक क किया हुआ है हो सरकार हर महीने हैं और हम फास करते कुल रहते हैं और हो很好 यह और लिखा पड़ी नहीं करना है आप को दे को जीसने स्कीम से जो जाता है वो जो GST फाइल करते हैं यह सरकार को जो हिसाब करते हैं को एक्टरली करते हैं तो हर तीन महिना में आप वो को देना पड़ेगा सरकार को हिसाब ठीक है मतलग अगर आप मैंफैचरिंग से हैं अगर आपको मैंफैचरिंग है तो आपको सरकार क कितना % का हिसाब देना पड़ेगा आपके sell का वह तो आप जितना का sell किये हैं उसका 1% आपको सरकार को देना है कोई भी लिखा पड़ी service provider है और आपको कितना % देना पड़ेगा 6% आपको सरकार को tax देना पड़ेगा चाहिए आप composition scheme में हो खेंके आप composition scheme में है तो 1% 5% 6% आपको tax अपने sale का देना पड़ेगा इसके लिए आपको कौन सा फाइल करना पड़ेगा कौन सा हिसाब GST में भी डूर होता है GST R1 होता है GST R2 होता है GST R3 भी होता है GST CMP 08 और GST 4 होता है GST R4 होता है तो इसके अंतरगर जो composition इस्टीम बाले होते हैं वो दो तराके दे सकते हैं एक GST CMP 08 दे सकते हैं और हिसाब देते हैं इस स्कीम से जाएगा ठीक है और दूसरा GST R4 देते हैं यह देखिए अगर आप अगर आप खुद accounting किया हो नहीं तो आप CA जो फाइल करता है उस हिसाब क्या रखता है CA हिसाब देगता है किसको सरकार के अगर आपने असे फाइल करते हैं तो आपको इसके बारे में तुरह समझना पड़ेगा अगर आपको इसके बारे में समझना पड़ेगा तो आप कमेंट से समय कमेंट की दिएगा हम बता देए कि GST का हिसाब कैसे दिया जाता है ठीक है क्या करेगा अगर आप imposition इसके में हैं तो घर तीन मेहना में ये भर देगा आपको ये file का हिसाब देगा और हर एक साल में येवला आपको हिसाब देगा जू aja जूощ ऐना देना ज़ devices जो सकते हैं अब हम आघे चलते हैं और बहुत आप www.gst.gov.in Google पर search किजिए वहाँ पर GST का पोटल आएगा वहाँ से अपर registration पर जाएगे वहाँ से अपर registration कर सकते हैं अगर आपको registration करते वक्त कोई भी समस्या होता है तो आपके local use की हैं वहाँ से आप करवा सकते हैं वहाँ पर चार्ज लेता है ऐसे तो फिरी हैं आपको 100.500 प्यार लेगा वह आपको GST बना के देदेगा अगर आपको CSA काम करवा रहे हैं अगर जान पेचन करवा तो कम लेगा आप CSA करवा रहे हैं तो आपको 1500 प्या 1000 प्या, 2000 प्या, 25 प्या अगर आप प्यार लेगा वह आपको GST बना के देदेगा और GST फिरीद साथ दिन के अंदर अंदर आ जाता है यह याद रखेगा अगर आप CSA करवाते हैं तो आपको आपको चार्ज लेगा है ऐसे तो GST फिरीद में होता अगर आप अपने से करते हैं इस जादा बुफ मेहनत करते हैं तो आप GST खोड आप ले सकते हैं अगरा हम चलते हैं रीगुलर स्कीम अगरा क्या है दोस्तों रीगुलर स्कीम अब हम रीगुलर स्कीम को समचते हैं एक राज से दूसरे राज में बेच भी सकते हैं माल बख्रेज भी सकते हैं और दूसरा ITC भी आप प्राप्त कर सकते हैं और चौथा आप को GST तो सरकार को देना है किस्टमर को देना है किस्टमर चाब ले सकते हैं चलिए इसको विस्तार से समझते पहले तो हम बता है माले जेट TV हम जैसे महरास्टा बारों मुंबई निकलता है महरास्टा से हम TV मंगा दिल्ली से टीवी मंगा रहे हैं कहां अपने विहार है ठीक है तो दिल्ली में हमको टीवी को हमको पड़ा किना 10,000 में और इसको में ठारा परसंट टैक्स जो जूटेगा तो हमको यह एमार्पी किना में हो जाएगा अब दिखिए इसमें ध्यार से समझेगा अब दिखिए इसमें गया मतलब 10,000 मेरा टीवी का इमार्पी हुआ और इसमें जीएस्टी में पितना लागव हो गया एक अठारा सो गया ठीक है यह मेरा क्या गया जीएस्टी हो गया अब दिखिए ना आज़ा समय है तो वह 10,000 का इमार्पी है दरजार कर दिया और टैक्स लिया तो उसको 10,000 का टीवी पढ़ा और ठारा सो गया है टैक्स दिये इतना समय है तो हम उसको कूल रुपया कितना दिये हम उसको कूल दिये है 11,600 रुपया टीवी हम दिये मत्तों मेरा मार्पी मत्तों मेरा खरदारी हुआ तो जब भी हम बेचेंगे कर्ष्टामर के पास तो 11,600 रुपया से और हम धीख में बेचेंगे क्योंकि मेरा पुंजी लागवाय अपना प्रोफिट को आड़ करेंगे तो इसमों प्रोफिट क अपीए इंपुट अड़ी टैक्स। यानि ITC, ठीक है, ITC, इसी को बोलेंगे, ITC Input Tax, ठीक है, अब देखिए, हम जो कस्टमर को बेचेंगे, तो हम क्या बेचेंगे, मान लेज़े 10,000 का टीवी जो है, दमज्यान समझेगा, हमको पढ़ा कि 11,800 रुपया पढ़ा, हमको किलना पर रहा है, 11,800 रुपया पर रहा है, अब देखिया, इसको क्या करीँगे, इसको क्या करेंगे, ये 3,000 न बेच रहा है, 3,000 पर प्रोफिट लेके, तो हम इसको ग्या करीँगे, 18%, Tax से 13,000 पेच वहा है, 18% केस्टमर से Tax बिलेंगे, देखिए, यही काम होता है, Genuine का, बहुत सारे कस्टमर क्या करते है, बहुत सा है कि हम टैक्स अगार माल लेजे यह टैक्स नहीं दिया सरकार को तो उसको खरदा दिके ना परमात 10-1000 में वह 12000 बेचा तो गंगन हो जाए अगर 2000 पर इसको पहले ही प्रोफिट हो जाएगा तो सरकार को चोरी हो जाता है अब सुचिए अगर वह जीस्टी सरकार को नहीं देत अगर आप 13000 पर किये हैं तो 13000 का थारा परसेंट आपके क्या करना है सरकार को देना है तो मैंने आया चलिए नहीं समने लाया तो उमको बता देते हैं आप देखिए 13000 मेरा प्रदा पूरा हम प्रिश्यों को बिचेंगे और उससे हम क्या करेंगा 13 percent tax लेंगे तो tax लेंगे तो मेरा यही दाम किन्व हो जाएगा हमको ये सरकार को टेक्स टे reprodu dł एंगे 13,000 का 18% किनों हम आपको बताजिते हैं कि इसे का सि हो को निकाला जाते हैं मत जाए आप 13000 के समान लेते है 18% टेक्स ल्गति को अ टाने के लिए 102 से जीन लॉसी है बिसको 2018 को क्षण करेंगे precious आथा आपके नो अब हमें उससे किना लिए हैं 340 रुपया जेस्टी लिए मतलब 15,000 चालीस रुपया 15,000 चालीस रुपया हम क्या करेंगे केस्टामर से लेंगे अब आप लोग यहां पर यह कर्केजन होगा कि भाया यहां पर तो चेस्टी देवे कियां सरकार को अठारा परसेंट अफिर हम कस्टामर को बेचेंट तो फिर में अठारा परसेंट टैक्स लिए अब तो सरकार को अठारा दुना 30% का फाइदा हो रहा है नहीं तभी वहां पे काम आता है ITC क्लेम का समझ रहे हैं आप आप क्या करते हैं ITC इंपुट टैक्स यह आपको फाइल करेगा तो वहां पे क्लेम करेगा ITC का ITC क्या होता बोलेगा कि भाईया कि हम यहां पे GST पहले हम दे चुके 18% ठीक है तो अब दिखिए यह क्या कराया है जो हम यह हम जो टैक्स ले रहे हैं कस्टमर से क्या कराया है ठीक है क्या कराया यहां से माल हम खर दे हैं उस जगहां पे हम जो टैक्स लिए वह क्या कराया इंपुट टैक्स जहां जिस क्स्टमर को हम देच रहे हैं और किस्टमर से लिया हुआ पर टेक्स को उसको क्या बोलेंगे artwood tax,都 हम क्या करेंगी? đã 404 रुपय में that question, गहटा देGGy सेसे मानने जो मन्फेक्टिरिंग से आया मन्फेक्टिरिंग वाला जो एटाराईट के लिया ट्रेडर मानने आया ट्रेडर वाला के पास आया त्रेडार वाला भी 18% लेलिया फिर सप्लायर के पास आया पॉलचलार के पास आया तो होलचलार भी 18% और जलर वाला भी 18% फिर डीटेलर को क्या करेगा करेगा पीजिए तुम्से भी 18% ? नहीं ऐसा नहीं वो तैम आपको फुल डिटेल बताते हैं कैसे यह सब काम होता है आपको आउट्पुट इंपूट तो समझब आगया है मुथको फिर सा उखो होता देखी वीनस के फंडा क्या होता है, एक हुत में इंफेक्षिंग जो माल बनाता है है कि इस से क्या खोर्ट कॉंझेटां कि उससे क्या किक्षेडल कर्षेज्टीजिए है उससे कौन खरिता है रीटेलर खरिता है रीटेलर और रीटेलर से कौन खरिता है कस्टमर कस्टमर समझना है सबसे पहले कुझे तो अनफैस्टरिंग होता है फिर सप्लायर होता है फिर होसेलर होता है फिर रीटेलर होता है फिर कस्टमर इतना चैन होते हैं अब देखिए कोई सबसे पहला थारा परशंट क्या इसको दिया इसको दिया थारा परशंट अबना जोर गिया अब यह थारा परशंट क्यों जो देगा क्यूंकि वो सरकार को टाक्स दे रहा है तो वो थारा परशंट सरकार को दिया वो तो किसे लेगा सप्लायर से थारा परशंट वापस लेगा समझ रहे हैं अगर यह शेशुर प्रविड़ों के शेजार पर में दे रहा है इसको इसको किना में दे रहा है च्छे हजार परशंट हो जाता है च्छे हजार पलस एकसो दसो चॉलिस तो छे हजार का ठारा परशंट निकालते हैं तो जीरो से जीरो कटा ठारा च्छार एकसो आठ दसो असीर प्या क्या हुआ दसो असीर पिया हम किसे लेंगे मदला हमको उसक्षट सो पलस दस सो असीर प्या मिला देते हैं तो 0,8,9,719 प्या क्या करेंगे हॉसेलर वाले के उपस बेचेंगे समझ नहीं है अए फिर हुसेलर क्या करेगा रीटेलर वाले को बीचेगा टेलर वाला को बेचिएगा तू भी कुछ न कुछ फायदा लेगा समझ रहे हैं तो यहां पिछ न कुछ फायदा लेगा उसमें फायदा करके अपना क्या करेगा रहेगा। राइश जो रहेगा मालेश अततर उसो है सतर हजार। तो मतलब यहां पर 20 सूल के ऐड करते हैं, एक ग्जामपल सक बता रहा है, अगर 20 सूल के ऐड कर लिखते हैं तो मालेश यह 7000 वह बेच रहा है, मात यह 20 सूल का फाइदा आ है, इक जमपल बता रहा है ना in sparkling यहां में क्या करेगा यहां में कालिया Lutheran Committee कमा रहा है फर्य Workshop यह साथ चाण चाहं वेचि रहा है तो साथ चाहं चाहँ आट्वरक टेंट्स कि यह थी थी घना थीजोहीं औरो यहां मैं दो सकने साथ चाहं करेगा 7000 पलस 7000 अब देखिए यहांपर क्या करेगा अपना टेक्स जोरेगा तो यह हमको क्या पर गे 8260 रुपए अब यह 8260 रुपए दो पर आप हो क्या क्या 860 रुपए अब देखिए धिरे दिर्ए और वापस जाते जाना है। इसका 30% इसको में गया, इसको 30% इसको में गया, इसको 30% किसको में गया वेली ताउनि कल यी सर्कार को चिताब करके, वापस करते गया। अचीद基 किस्टी लागों किस्पे हो जाता है एंड कस्टमर मतलब जो कस्टमर के पास बिखता है वह क्या करेगा वसूल लेगा 18% कस्टमर से वसूल लेगा मतलब माल लेजे 18% 860 रिपर का अपना कुछ MRP जो लेगा MRP जोर कुछ माँ थारा परसेंट टैक्स जोरेगा माल लेजे एक कस्टमर यह 2000 पे एक्स्टमर अपना प्रोफिट सबसे ज्यादा कोन कमाता है रिटेलर ज्यादा पैसा कमाता है इसलिए कम कमाता है कि वो बहुत बड़ा में डिल करता और रिटेलर एक ही प्रोफिट में ज्यादा पैसा कमाएगा तो 0-6-2-10-260 को क्या करेगा 18% भी लेगा अब देखिए यहां पर क्या आदना परणा ब्राशी सु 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 गया अब यह 2000 के क्स्टमर क्या करेग अपना प्रोफिट को एड करेगा और क्स्टमर कम बेचीगा तो 10,260 बेच रहा उसका भी क्या करेगा यह अपना 13% एड करेगा तो 10,260 बेचा अपना 13% हो जागा है इसका मतलब 19,65 रुपया तो 1965 का इसी में जोड़ेगा 10,260 रुपया पलस 1965 रुपया तो यहां पर सबنتरा ही 25 रुपया बाना 121,125 में वो क्या करेगा T.V को बेच देगा और बेच देगा तो तो सबका हिसाफ हो जायएगा कैसे कि पर जाआइगा कैसे हमेरा 30% हो कमाए और सबको क्या करते जाएगा अपना इजेश्टी लेते जाएगा अपना घटा ते जाएगा इंपट माइनास इनिपूट यह फर्मूला हो उगया मतलब और ऑक इनिपूट किसको कुं पहला कूं संपक्रामर से जो हम् ट्यक्सिक लेते हैं वो और te पूट इज़ो हम सरकार को कि निद्स that count झी इन वघिया इसको मैंनसके जो बेच रहे है अब गए फारा पर्शनर इसको जो टेक्स दीए है अब मेडा कर बारा सॉथ दीए यां से निकल के आया आप रिटेलर वी वाली वालत वेसेलर को दीन है वो क्या कटलाएगा इन्पुट कर लाएगा अब व उककूर इक्स्टमर्स को निकला थाएगा इस से थो लिकश्त कि ध्याक लाएगा अर्टकुट किलेंगा तो जितना आते जाएगा इंपसे नकर जाएगा ऊपना घाते जाएगा ईंपस्ट करके रिटीर उस्के यह कार दिटेळर कुरा हिस्साब एक सब्सक्रेंड करके के सिस्थे में धूडल कर ए सरकार को भी दे दिया, इससे सरकार का फाइदा, मेरा ही फाइदा, सब का फाइदा, अब देखिए बहुत सरकार को क्या दिमाग में आता है, कि एक ये प्रोडक्ट को बार्वाट टैक्स दिया जाता है जैसे आपको टैक्स जैसे आप 10 सर का समान खर दे हैं और इसमें 5% का आप टैक्स दियां सरकार को तो 10,000 का 5% के नौ जाता है 500 रुपया 10,000 का 5% 500 रुपया होता है सरकार को आप टैक्स दे रहे हैं तो आप जो इसको MRP पूरा जो डियागा न 10,500 रुपया अब 10,000 पूरा आपको खरदारी बे पढ़ गया आपका 5 पर सरकार को पूरा खरदारी पढ़ गया तो जब बेचीगा तो अपना 500 रुपया लेकर न बीचेगा तो आप जब भी किस्टमर को बीचेगा तो आप एक हजार जो यह पांसुर पर एल की ज़गा तो आप 11,000 रुपया बेच रहे हैं अब हाँ को किना पर अज़्दा सिर्फ 500 रुपय का पड़ा है जो आप 500 रुपय का प्रोफित ले रहा है वो उसका प्रोफित उसका तो अथारा परसंट सरकार को टैक्स तो देना पड़ेगा ना कि आप घबला कर लिए अपने यहीं होता है एरेगुलर स्कीम में जितना इतना प्रोफित आती लाता है उतना अपना सरकार को ड propose बेर लेकिन उसमें स्कीम में होता आ यहाå चाहिए। जितना आपको सेल हुआ, उतना हमको के ना, 1% चाहिए। जैसे आप लेजापे 11000 पे आप, 11000 यहां पर के ना दे रहा है, 500 रपाय को फायदा हुआ हुआ, यहां पर दिया, 14000 रपाय तिक ना सरकार को अपना प्रोफिल का नंबर रपाय दिया। तो जब भी आप बीजनस से स्टार्ट किजिए तो रेजूलर वाला स्टीम पर कीजिए आपकी लिए बहुत जादा फ्रोफिट होगा अगर आपका 40 लाग के टर्म अवर कम है तो अपने फाइल के जिए नेल फाइल का नाम बहुँश जादा सरल है और आपको बता भी देंगे कि कैसे होता है ठीक है चलिए इतना समझ में आ गया कि हम जितना फाइदा जितना हम प्रोफिट ले तो उसका भी हमको कमीशन देना प जहां है तो आप बुले良गे आप एके प्रोडवक्त को चार्चरवा टेक्स बता नहीं हम अपना प्रोफिट को देना पड़ेगा न कि यृक्षी आप income को भी तेक्स आपको देना पड़ेगा वो क्या करता डरेक्ट टेक्स में आयसे में आयों तो यह हुआ चलिए अब हम कshore गे पहले क्या घता था कि विहार में से जाधा ले रहा है तो बिहार मुझा जाधा सब्सक्रालाइद हम वाइद ले रहा है तो इसके लिए क्या के यह हैँ जब GST लागों किये हैं तो सबका प्रोफिटों वैसा लागों कर दिये हैं तो इसके लिए क्या किये है एसे GST, C GST, I GST, UT GST में बाटे दिये हैं अब देखें इसमें से UT GST सबसे लाग है अलग होता उस राजपी जैसे जो आंडवा और निकोबर्क में आता है और सबकार क्या करता है जो भी अपना जो टैक्स लेते हैं वो क्या करते है आप पर सुंब बाट लेते हैं जैसे मान ले जाए सरकार यहां पर 18% टैक्स लेता है तो क्या करते हैं अब देखें क्या होता है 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 क्या हम जिस राज में रह रहे हैं उस राज में जो हम इंफेक्टरिक किया है उसी राज में हम बेच दियें तो उसके जागा हम क्या करेंगी एस जी एस्ट इस्ट को सरकार देंगे स्टेट सरकार को को देंगे राज सरकार को और कैफ्टर सरकार को दे लिए यह टैक्स दो के लिएई अगर हम जिस राज में रहें उस राज license के दूसरे राज हम बेचने एं पूसरे गिशन आई जार जोरी होता है जैसरे के अपने राज हम Hey Garage तो आई जिस्टी उसी जिस्टी ये समझना बहुत बहुत आसान है उसके बाद आपना निकोबर और लख्योदित के लिए यूटी जिस्टी लगता है ठीक है वह अपने यूटी जेस्टी याओ टूमें अगर आप यूटी जेस्टी के बारे हम फूल डिटेल जाना चाहते है क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो चुका है लंबा पर नहीं जाए तो अगर आप यहां तक आ गए हैं तो हम फुल डिटेल वीडियो बनाते तब इतना लंबा हो तो यूटी जेस्टी के बारे हम थोड़ा बात बताएंगे या फिर इतना समझे कि जो भी अंडरवाम से लेओं तो लेशलिकर दीन है तो म क्या करेंंगे इस नौ परकान इसको देड़े और इस इंवाइस में इसी तरह के सीजेस्टी और सीजेस्टी ब्यावराता है अब देखिए आईजेस्टी देना होता है जो हम विहार से कोई अधर राज में मतलब आज इस्था में बेच रहे हैं तो उसको क्या कर देंगे 18% किसको दे देंगे आई जीएस्टी को ठीक है ना अब क्या जाएगा अपना 18% पूरे देंगे क्याप्टे वाले कूश्टे से इसे जाएगा देखिए बिहार वाला है और 13% क्या करेगा अपना पूरा पहले किसके अकॉंड में जाएगा कैप्टल वाले सरकार के पास चलेगा और कैप्टल वाले के पास जाएगा और तो 9% अपने पास रपने रख लेगे इसके पास बेहार को में जाएगा और बिहार से कहां भेज रहा रजिस्थान में भीज तो अपना बेजेगा तो अफ़ारा परसंट लेगा पूरा एकॉंट CGST में चल जाएगा, मतों capital वाले जाएगा, capital के पास चल जाएगा, capital government के पास आएगा, तो हिसाब करके 9% अपना रख लेगा, 9% किसका देच चल जाएगा, IGST मतों किस state में माल का विक्री हुआ, जिससे क्या हो गया, दोनों को फाइदा हुआ, यहां पे बिहार वाले को क्या पाइदा हुआ, यहां पे manufacturing हुआ, यहां के जो लोगों का करवार बढ़ा, यहां पे job बढ़ गया, और उनका विकास हुआ, manufacturing ह होने लगया, और राजिस्थान को कब पैदा हुआ, यहां पद्विका, उनका 9% मिली गया, तो सारा हर्दा जीका सरकार भी खुष, सब जगा खुष, हर जगा सेम का विकास हो रहा है, ISM में, तो यह होता है, SGST, CGST, IGST, आपस में पहले, जैसे हैं बिहार से दार बेसाम क पास रख लेते हैं, ठीक है, अब चलिए, इतना तुस्वन में आ गया कि, SGST, CGST, कैसे हम लोगो इनवाशन मिलता है, ठीक है, अब देखिए, आप समझेए, कि GST का format कैसे होता है, tax slab के बादे आपको बताते हैं, कि GST का tax slab कैसे लेके चलता है, अब देखिए, बहुत सरे सरकार हम लोगों के छूट देते हैं, अब देखिए, कहां पर क्या-क्या tax लगता है, यहां पर आपको पहले ही होता थे, कि पहला 0% लगता है, और यह वो 5% tax लगता है, यह वो 12% tax अब यह 8% tax लगता है, और यह 18% tax लगता है, अब यह बताने वाले हैं, कि GFC पर लगता है, 5% किस पर लगता है, 13% किस पर लगता है, अब देखिए, 0% tax किस के क्यों पर लगता है? दूद हो गया, बिना brand का पीना brand का पीना और और बिना ब्राइंड को ब्राइंड नहीं लिखावा गये हैं, तो पर कोई भी टैक्स नहीं लेगा, सरकार हम लोग के छूट दिये गई हैं, सरकार क्या बोला है, कि जितना आपका यूजवाला प्रोड़क्ट हो, इसके हम टैक्स नहीं लेगें, लेकिन हाँ टैक्स कहा पर लेंगे, जहां पर आपका यूजव को बीना यूजव के भी अपरा है सकते, लेकिन आप चबरदस्ती यूजव करें, तो जैसे जैसे आप बढ़ते जाओके, वैसे वैसे आपको क्या लगेगा, टैक्स लगती जाएगा, जैसे मैं आटा, आटा कोई भी हो, आप तो ख ठैकि न, और भी पायोडीन का नमक लेकिया आ रहा है, तो यह सबजीत्मा भी अजिह वैठ क्या है, तो ब्रैंडट के प्रोड़क्त की आपको किना परक्रेंट का टैक्स देना पड़ेगा, पांजर सब्जी है, तो, सब्जी, सब्जी फिरी है, सब्जी को हम 0% टैक्स में लाते हैं अगर सब्जी को पाइक करका ब्रैंड का नमबर बेचेंगे ना तो उसको भी 5% का टैक्स लगया लेकिन अभी तो कोई ब्रैंड नहीं बेच रहा है मैदा हो गया यह सब जितना भी है न सब 0% है लेकिन हाँ यादखिएगा कोन वालत बीना ब्रैंड का ठीक है दू कोफी हो गया कपड़े हो गया बर्दन हो गया यह सब जितना भी है ना इसको पर 5% जैसे जैसे हम लगजरी आइटम पर जाते जाते जाएंगे वैसे लोग का टैक्स भी बढ़ते जाएगा 12% कि इस पर है जैसे में घी हो गया मक्षन हो गया अब देखिए दूद पर कोई आइटम में सामिल कर रहें तो इसमें आपको टैक्स लगेगा वह भी कितना परसंट लगेगा 12-18% टैक्स लगेगा यह दखिएगा जैसे जैसे ब्रैंड वैलू आपको बढ़ेगा वैसे आपको टैक्स भी बढ़ जाएगा साबुन हो गया केक हो गया फर्नीचर हो गया इ जैसे में फ्रीज हो गया, कैमेरा हो गया, मोवाइल हो गया, ड्रोन हो गया इस सब पर जितना वी है इस सब पर 28-28% का टैक्स लगता है आप जो हम आप लोग के यहां पर स्कीम सॉर्ट में आपको दिखा रहे हैं यह सब पर ऐसे से टैक्स लगता है तो यह रहाँ टैक्स कि इस सब आपको टैक्स देना पड़ेगा सरखात को, अब दिखिंगें कि GST, GST-IN क्या होता है, दिखें GST क्या होता है जैसे ही आप GST पोर्टर पे रिटिसेशन कराएगा तो अहां पर GST-IN नमबर मिलता है, वो किस फॉर्मेट में रहता है, उससे कैसे पता चलेगा, GST स पता चलेगा कि वो जो बेपारी है, वो पिहार के है, गादिस्खान का है, यूटी का है, मद परदेश का है, दिली का है, तो महराष्टा के हर जगा के आपको पता चल जाएगा, तो चले जोस्तों, अब हम GST का फॉर्मेट समझते हैं, जैसे ही आपके पास GST-IN होने के बा समान, अगर अब ट्रांस्पोर्ट का समान, मेरा खुद, मेरा खुद का ट्रांस्पोर्ट है, मेरा खुद ट्रांस्पोर्ट पकड़ा गया था, मेरा जो ट्रक पकड़ा था, ट्रक क्यों पकड़ा था, वो हम बताते हैं, जिए हम लोग को लोकल जो माल सप्लाई करते हैं, 20 साबुन खरेदा साबुन का काटुन खरदा वह बारा सुर्प हैं तो क्या कि वह भी चूरी से लाया बीना टैक्स को दियो हुए बीना टैक्स को दियो हुए यह क्या कर दिया बेपारी को बेच दिया मतलों मेरे इधर बेच दिया मतलों जो मेरा बेपारी रांक जिसका हम ट्र बिन दिल का बेजिया मतलब चोड़े किया अब देखिए साबुन का है तो साबुन यहां के 12% का जो टैक्स लगता वो तो लगे रही अब सुचिए 12% का टैक्स इसको नहीं दिया अगर 12% वो अपना में आइड करता तो कभी भे 1400 में ना बेच इता हूँ चौदा सो में क्या कर दिया बेच आगर वो अपना 10% की टैक्स मो लेजा है 5% टैक्स लगता साब उनमें तो 12.50 रुपय तो इसको टैक्स हो गया तो 1260 रुपय तो इसको खरदा रही हो गया अब 1260 रुपय तो 14 रुपय में बेचेगा तो 1400 को भी तो अपना परसंटेग दो देगा ना 1400 रुपया गुने 5% 14.70 तो वो केस्टमर से कितना रुपय लेगा 1470 पर 1470 मतों सरकार को टैक्स दिया ही नहीं बिना बेल का भेज दिया तो वो क्या किया किया को टैक्स चौदा सो में बेचे दिया मतों सरकार को टैक्स दिना है नहीं अगर टैक्स देता तो उसक से चूरी हम क्या कर दिया? देखे जो डिर्वेट्ट हो जी सरकार का रोग लॉष गया अब सूचिया अगर दर्स काटन लगाया तो साथ पर तो डए नुक्सान होगे आप दूए सोपर में इसको क्या किये पहुंचा दिए तो अक्सर जो चोड़ी होता है ऐसा ही चोड़ी होता है समझ रहें आप और इसी कस्टामर सो फिर क्या होता है फिर कस्टामर से दर ये और इस साबुन पर MRP है किसाफ प्रौपा चार सो रपया आप उसको करने कितना रुपा तीन सुर्पा में खर दे हैं तो बना देना ने ये लेगा उर चार सो रपया का पुरा सबुन को इमार्थी के यसाब से अपना tax देना स्टार्ट कर देगा समझ थे चाहस होते हैं को अपना tax लेगा और फिर उसके बाद आपको देना पड़ेगा और देना पड़ेगा तो आप फिर जिसका माल है उससे हो कि दीजिए या पर अपना जो ट्रांस्पोर्ट है अपने अपने इसाप से दीजिए ठीक है तो इस तरह के सिल्टेक्स वाले आपको परसान करते हैं अगर आपको जेन्वन कांट करना है पुरा आपके पर जिस्टी बीन पक्का है इंग्वाईसी पक्का है तो आपको कोई भी प्रॉलम नहीं हो पाएगा तो मेरे प्रॉलम तो ही होता है टैक्स कुछ जो ही हो जाता है ठीक है अब देखिए यहां पे से टेक्स वाले कैसे समझ चाहते हैं कि यह वोला जो बेपारी है कहां से आजा है ठीक है इसका भी कोड भास होता है जैसे मेरे पास यह जेश्टी है और सेटेक्स वोला को हम दिखाएंगे कि यह मेरा जेश्टी तो पता चलेगा कि यह जो जेश्टी है जो बेपारी है जो बिजनस कर रहा वो कहां कर र है well तक यहां तक से यहां तक एक दो तीं चार पांचो फ साथ यह दस अंक जो ड़ता है यहां तक यह दस आंक किसका राता है कि कर रहता है अब यह देखिए जो बीच में जो जेट रहता है वो आइसे अइसे होते रहता है अब यह जो है रहता है तो इसके होता है जो भी आया इसके रहता है इसके कोड़से कोड़से क्या कर सकते हैं यह कि इसके कोड़ से कर सकते हैं यह मेरा ढालनी जाय है अब दखिये मेल यससे से प्रकृचान जाता है कि वही आरख पय है आप नंबर देखा replaced America a जेसे यह बात या रखशी किये गा कि बीना पाइन नंबर का आपका GST रिजिसेशन नहीं होगा तो जो पीच में जो लिखा उडा वे क्या लगाठा हुना फाइन काड कर ला तो अब यह जो पहले अगर अगर बिहार से हैं तो यहां पर क्या लिखा रहेगा रही आगागा अगर आप जहारकन से हैं तो यहां पर honestly लिखा रहेे गागा, गर महारास्टा से हैं meant court समझाई है कि शतभाई से तो महारास्टा सी आया है that पागल नहीं तो इसी से समझेरा कि अगर सिफ 0-3 रहेगा तो समझेगा का है यह विस्स कर रहा तो आगने करता है तो नहीं किया करता है तो इसो फिर नहीं और पंजाब का है और यह पढ़ाब से बिस्स कर रहा है तो इसी तरह से अगर आपको इस वीडियो में थोड़ा से डौट है तो आप मुझे कमेंट किजिए हम आपको जहां पर ही प्रॉलम हुआ है हम आपको फिर से समझा देगे अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो आपके जो अंडर में जो भी आपके भाई है पहन है या पर पापा है जो जेश्टी का बार में नहीं जागते हैं आप वाटसाप के स्टेटस लगाए ताकि मेरा वीडियो देखे उनको नौलेज वाजाए और फिर उसके बाद बता हैं कि मेरा यूटूब चैनल दीपू विंदास से उसको सब्सक्राइब करके जहूर रखिए क्योंकि जब भी हम आपको बताएंगे बिजनस के लेटर वाला बात बताएंगे हमेशा जब भी हम वीडियो डालेंगे तो आपके आपके पास वीडिएकेशन आ जाएगा जिसस तक लिए देखते रहिए मेरा यूटूब चैनल दीपू विंदास से जैनी जैवारत